बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूटूब चल पेपर हैकर में और मैं सुरस रास आपको बता है कि हम लोग important question को provide कराते हैं जो आपके paper में चप रहे हैं मतलब कि आपके paper में क्या है चप रहा है जो गोचन हम आपको बताते हैं और आपको यह भी हम guide करते हैं कि जो हम आपको important question रहे हैं यह 100% right है किसी भी university से इंडिया के किसी भी university से हैं यदि आपका semester वाई हो चुका है याद रखना यदि आपका semester वाई हो तो याद रखिए कि आपको इसके अलाबों कुछ और पढ़ने की जरूत नहीं है आप पस इतना देख लिए चाहिए आप कॉलकाता से हो बच्छे मंगाल से हो कोई दिक्कत नहीं है आप चाहें बच्छे मंगाल का स्लिवस पूरा सेंटू से मैं बद्ध प्रदेश का पूरा सबते हैं मतलब कि आप दो हजार बाइस के कि आने वाले हो टॉप 10 की यदि आप पूरेंज़ेंट नहीं आ पड़ेगा यदि मैं आपसे बो एक्जाम से दो दिन पहले कुछ प्रवाइड कराता हूं जो पेपर में आ पर संब गई है आप मेरे स्क्रीम के आनुसार जो भी पेपर होता रहे उसको पहले से पहले करते रहे बस आप मुझे अपडेट तो दीजे ना बहुत साथ उनिवेस्टियां है ठीक है उनकी जानकारी मैं इसमें प्रेजेंड में नहीं रखभा रहा हूं क्योंकि मैं एक्स्ट्रा थोड़ा सा काम कर रहा हूं इदर-दर ज्यादा मुझे काम बढ़ा हुआ है तो इस बज़े से मैं क्या यूणिवस्टी में क्या चल रहा है वो मैं kin मिल रहा है जो सरने बताए यदि मिल रहा है तो आपको कुछ नहीं करना है चुब चाप हमारे नौट्स को डालोड कर लेंगे हमारे नौट्स को कर लेंगे जी को कुछ लुद करने के लिए सब्से पहले हमारा एक website प्राइट है जिसका नाम है पेपर इस तरीके से आप सर्च कर सकते हैं पेपर हैकर ठीक है डॉट इन पेपर हैकर आप डॉट इन लगाएंगे यह सर्च कर लिजी गूगल पर यह मैंने फिर डिसकोप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे रखाया सबसे उपर ही लिंक होगा सब्सक्राइट करा रहे हैं वह भी तरीके से जो आपने कभी सोचे नहीं होंगे बिल्कुल सौट में एक बार पढ़ेंगे ना तो आपका उसका 50% याद हो जाएगा ऐसे नोट्स जो आप वो सिंपल भासा में बनाते हैं हम लोग वो प्रवाइट कराते हैं आप डानलोड सबसे कम फीस में सबसे कम फीस में हम आपको प्रवाइट कराते हों अब दताई 40 रुपए का नोट से ले लो इसका यार हम कोई जादा ले रहे हैं अपसे बदाओ कि इतना सस्ता सब को चल रहा है तो लो डालोड करो यार सभी है और आप मुस्ते अभी बादा करिए प्रॉ और भरोसा करिए और भरोसा आप मुस्पर दलाए आप भी मुस्थ पर भरोसा करता हूं कि यह वीडियो को शेयर करेंगे और जो भी आपके लास्टीचर है इस्टुडेंट है आपके जयनवाचान कर चाए भी एको बीए सीकों बीकाम को एनिवे तो आप सबको बताएंगे पहला कोशन पर टिक लगाएंगे कार्वो हाइड्राइट्स का क्लासिफिकेशन मतलब कार्वो हाइड्राइट्स का बर्गीकन करिए अब बर्गीकन जब करेंगे तो यह तीन भागों में डिवाइड किया गया है किसको क defyations को थीष्ए Hak Carl इन तीन लोगों पहएंप पूरा कॉशे हैं पहसता है आपको शाद्र चाहते हैं ए फिलाज सोट में आप सब लो यहाई तो चाहते है आप हमारे नोट्स को डानलोड कर लो हमने पहले इसको लॉंग में रखा है और कुछ पार्ट में रखे हैं ठीक है तो आप जैसा जाहें बैसा पड़ सकते हैं वो आपको पर डिपेंड करता है उसके बाद हम नीचे की बात करेंगे एक दूसरा कोशन है क्या है लिपेड़ तो यहां बोला गया classification signfication of lipp Baptist मतलब क्या है महत बताना है और उनका वरगीखन का बताना है लिपेड यहीं आप लिपर से गुण क्या होते है तो यह समझने में फेर होती है हम लोग थोड़े उपर आ चुकिए थोड़े से उपर समझ रहे न तो वह तरीके से सोच रहा होगा अपको उसके बाद क्या करना होगा देखो नेक्स कोशन में पढ़ाओ प्रोटीन के बारें पढ़के जाना है प पहले तो यह पता होना चाहिए और कितने प्रकार होते हैं कितने टाइप लेट लग लो खतम यह सब्सक्राइब कर देना वह है तो चलो और प्रोटीन के बारे में अब दूसरा टैच करो next question next question book per note करो या फिर आप अपने gas paper पर टुक लगा लो या फिर हमारे breaths लोड कर लो तो ये बीडियो देखने की ज़रूँ पड़ेगी आपको बिल्कुल नहीं पड़ेगी बिल्कुल नहीं पड़ेगी चलो next question is enzyme क्या है enzyme होता क्या है पहले तो जान लो enzyme होता क्या है उसके पिरकार, उसके कितने टाइफ होते हैं इंजैम के महत्मुन टाइपों को याद करने, ज़्यादा फाल्ट पढ़ने की जरूद नहीं है, पहला होता जिल्ले इंजैम में इसमारें, जबता इंजैम इससरी क्रिया भी धी, हमारी बाडि optimum की सक्क्रसित लिए आफ हैं क्लासिफिकेशन कर देना है खतम कहानी चलो हटाओ इस कोश्चन को देख लो क्रैप्स चेकर क्या होता है और सिट्रेक अंबल पढ़ लेना बहुत जाद इंपूटेंट है यह कोश्चन जब क्लासिफिकेशन के बारे में पूछेगा तो यह कोश्चन बनेगा बरना यह सिंपल पूछ रहे हैं तो आप यह कोश्चन बनेगा आपको डरने की जरूत नहीं है सौट लॉंग होता गया है भूल जाएए सिर्फ आपको पढ़ने पर वरोसा करना है अपने आप पर वरोसा करना है कि आपको हम आपको नूट्स प्रवाइट करा रहे हैं नूट्स को डानलोड करो बात खतम करो और बताओ सोशने समझने की जरूरत नहीं है उसमें जैसे हम क्या होता और यह वैरी इंपुडेंट कोशन रहे है इसको मौश्ट इंपुडेंट कोशन पर लगा लाएं पेपर में श्हपद आए एक चैक्र देखो यह है यूरियाच साइकल ठीक है? यूरियाच साइकल और इसको हम एक और नाम से बोलते हैं जिसे कहते है PBS और निथीन चक्र के नाम से भी चाना जाता इसी को तो आप ये दोनों में से कोई भी नाम आए सब कुछ भाई लिखना है जो आपने याद किया है ठीक है चालो एक जैविक महत आपसे पूछ रहा है निकलोटाइट के तो निकलोटाइट है यहाँ देखो निकलोटाइट क्या है उसके जैविक महत की वारे में आपको बता देना है यह कोशन जैविक महत यह बनता इतना तो आपका यह कोशन कितना हैगा यह शौट में भी को ना के दिखाएंगे एक माल दीजे यह हुमैन है कि मुझे आप इस तरीके से क्या कर दिया यह तो मच बना दिया तो गई कि यह चोटी आथ हो गई देखो द्हान से मिरी बात को यहां से बड़ी आता आई और यह गोदा बन गया ठीक है यह गोदा हो गया यहां से क्या है मलत याग दिया यह हमारा क्या है यह हमारा क्या बन गया यह हमारा क्या बन गया यह हमारा बन गया डाजिसल सिस्टम ठीक है किसका हुमैन का हमसे भाई बोना है कि देखो मनुस्के पाचन तंद्र की सरचना आप क्या गाएंगे यह माउत है ठीक है यह इसको आपको बता देना है ठीक है किलियर हो जाएगा है हां से यहां तक इसके बारे में सब कुछ explain कर देना है वहीं यहां डालना होगा बाकि एक्ष्टर कुछ नहीं करना है next question oxygen आप देखो यह question देखें यहां से यह question मनाया है देख्यो oxygen प्रथक्रण इसको जो आप देख रहे हैं इसको आप्स प्रथक्रण के बारे में यह हम से पूचा गया है जब हमने बौडी में हमने क्या कर दिया आक्सिजन का परिभान यह पूछेगा रुदर में यह हमारा ब्लेट सेल्स है मतलब कि यह कोश्का मान सकते हैं यह फिर यह कोश्का गंद मतलब कारण क्या है कि इसको हम क्या मान सकते हैं इसको मान लीजे यह हमारी नसे है अब इसमें ब्लेड वेर है इसमें आक्सिजन की मात्रा भी होती है आपको बता है होती है क्लियर हमने क्या हुआ कि ममारे क्या लेते हैं ये फेपड़े ले लो फिक है ये फेपड़े हैं समझे रहे ना ये फेपड़े हैं ये माउथ ले लिजे छए ये माउथ हैwow यह आपको एक इमेज बनानी होगी बह från प्सक्रों जाए गी बहां मिल जाएगी वही आपस मोल ग्या है कि औजिठ किस तरीके से गुलती है और बापस कार्मन एक्षाइट किस तरीके से निकलती है यह दोनों पॉजिशन को रप्टा लेना काम हो जाएगा समध रहे न तो इस तरीको बस चित बना के याद कर लो एक बार में अध्य देखो बहां हमने बताया आक्सिजन के बारे में यहां गया कार्मन एक्षाइट के बारे में क्योंकि हमने आक्सिजन को ग्रहाड गिया और काप्रेक्षाइट को शोड़ दिया वो दोनों प्रोसेस के बारे में बता देना है हिर्दय की धरकन आप जानते हैं हिर्दय की धरकन को हम देखो हाड़ वीट भी कह सकते हैं यह फिर्दय इस होता है उस पर अधिक जोर पड़ना मतलब कि वो आपके बिलड को पूरे बॉड़ी में क्या है भेज नहीं पा रहा है जब भेज़ेगा नहीं तो क्या होगा इसको ज़्यादा मेनत करने ही पड़ेगी भेजने के लिए दवाकम मारें प्रेसर को समझ रहना मेरी बात को तो वो चीज़ी है तो यह अधिक फूल जाता है तो यह पोजिशन देखने को मिलती है तो इसमें भरते को पेशेंट को तुरंद भरती कराना चाहिए ज़्यादा दिक्कत आ सकती कभी भी हाट अटेक बगड़ा आ सकता है कि समझ रहें मेरी बात को तो क्या करना है तो यह अगरे टाफ ऋखर बॉहीज़ेन पनेगा उसकन्दन कहा होता है अब यहाँ क्लोटिंग की है क्लोटिंग मतलब क्या थका कैसे जम जाता देखो रखका ठका बनने की क्रिया क्या ओती है बहुत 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 इंपोटेंट ये इस पड़िये बाकी एक्जम आपका चुका है डेट शीट आ गए मुझे शैंड करिए मैं उसके अनुसार जो भी होगा पेपर उसको मैं उसके अनुसार आपको बिल्कुल सौट पे कम कोश्चन कर दूँगा जो आपके पेपर में आ रहे हैं अभी आपको के वल इतने पढ़ना है ध्यान से देख लो और जिसका जिसका टै लाएं पेपर इस तारीक से आप इनके इंपोड़ेट बनाएं मैं कोशिश करूँगा सारी कोशन इंपोड़ेट बनाने की देखिए मुध का निर्मान के इस तरीकर फॉर्मेशन रिंग कैसे होता है वह रताना है आपको नेफ्रॉन तो बहुत जाथ है नेफ्रोन बनता है humant में और मुदकरन बनता है यह कि एक बोमन कैप्सूल वह बनता है विलकुल आ का है शौट मनेगा प्यूस ग्रंथी को मास्ट ग्रंथी भी बोला जाता है इसके बारे में आपको देख लेना है ठीक है उसके बाद में काडिक चक्र को देख लेना है काडिक क्या होता है और इसके प्रकार के बारे में आप देख लेना इतने आपको याद करके जा रहा है जो है 2022 में आने वाले कोशन अभी आप इतना पढ़िए क्योंकि आपको थोड़ी से मेहनित करने की जुरूद है काफी टैम है अपके एक्जाम के लिए तो आप इतना पढ़िए उसके बाद में एक दो दिन जब बसते हैं तो आप जो मैं बताऊंगा बढ़ना है इनकोशन में सही बताऊंगा ज आपके लिए बाए बाए